नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, I B P S A F O की जो super war A F O part test series चल रही है उसका डेमो टेस्ट हम लोगों ने अपलोड किया था एप्लीकेशन के ऊपर। उसका पहला जो डेमो टेस्ट है उसका वीडियो सॉल्यूशन आज हम लोग डिस्कस करेंगे। जो जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है उनको सबको डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के साथ, है ना, जो भी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग डेमो टेस्ट का वीडियो सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर एक है, the edible portion of cabbages, गोभी का खाने योग्य भाग होता है। देखिए भाई, गोभी के खाने योग्य भाग की बात करते हैं कैबेज की, तो कैबेज का हेड होता है या कर्ड होता है या स्वोलन स्टेम होता है या लीव्स होता है या नन ऑफ these. Answer इनमें से क्या होगा भाई? देखो राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि हेड। हेड हम लोग किसका खाते हैं? कैबेज का। और कर्ड की बात करें तो कर्ड किसका खाया जाता है? कॉलीफ्लावर का। किसका खाते हैं भाई? कॉलीफ्लावर का। और स्वोलन स्टेम की बात करें तो ये किसका यूज होता है? अनियन का। और लीव्स की बात करें तो लीव्स बेसिकली हम लोग लीफी वेजिटेबल जो होती है, लीफी वेजिटेबल जैसे अगर अपन बात करें तो धनिया का यूज कर सकते हैं, पालक स्पाइनेच का यूज कर सकते हैं। ये सारी के सारी आपकी क्या है, लीफी वेजिटेबल, यानी कि जिनका हम लोग लीव्स इंटेक करते हैं। तो राइट आंसर क्या बनेगा? ए नंबर ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो है, पूसा मुक्ता जो है an improved variety of cabbage is resistant to. Pusa Mukta जो है वो किसके प्रति रेजिस्टेंट वैरायटी है? ऑप्शन नंबर एक है आपके पास व्हाइट रोट यानी कि सफेद सड़न, और ऑप्शन नंबर बी है ब्लैक रोट काली सड़न, C number option downy mildew है, और D number option powdery mildew, और ई नंबर ऑप्शन है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। बताइए भाई राइट आंसर इसका क्या बनेगा? राइट आंसर इसका क्या बनेगा? पूसा मुक्ता इंप्रूव्ड वेराइटी है कैबेज की, किसके प्रति रेजिस्टेंट मानी जाती है? आ, किसके प्रति रेजिस्टेंट है भाई? ब्लैक रोट के प्रति रेजिस्टेंट है, ऑप्शन नंबर दो, है ना, ऑप्शन नंबर दो। रोगकारक का नाम की बात करें तो रोगकारक का नाम कौन सा होगा? Xanthomonas campestris campestris pathovar campestris, pathovar campestris इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। राइट आंसर इसका है B number option, black rot काली सड़न जो है मेनली जो हमारी ब्लैक सॉइल होती है यानी कि जो एसिड अफेक्टेड सॉइल है उसके अंदर ये ब्लैक रोट की समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। और डाउनी मिल्ड्यू की बात करें, डाउनी मिल्ड्यू सबसे ज़्यादा जैसे पॉपुलर है किसका? ग्रेप की। ग्रेप के अंदर डाउनी मिल्ड्यू का रीजन क्या है? Plasmopara Plasmopara viticola, Plasmopara viticola. वैसे देखो अलग अलग जो हमारे प्लांट होते हैं उनमें अलग अलग कॉजल ऑर्गेनिज्म है, लेकिन बेसिकली पॉपुलर ग्रेप का ही था तो हमने इसका डिस्कस कर लिया। पाउडरी मिल्ड्यू की बात करें तो पाउडरी मिल्ड्यू जो है वो किसके कारण होता है? इरिशिफी के कारण होता है ना, इरिशिफी पॉलीगोनी, और इसके साथ साथ सारोक्लेडियम में कई जगह देखने को मिलता है। जनरली इरिशिफी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। इरिशिफी पॉलीगोनी पी के अंदर जो है वो पाउडरी मिल्ड्यू की समस्या है। इसके अंदर सिम्टम क्या होते हैं? लीव्स के ऊपर वाले सरफेस के ऊपर क्या होता है? पाउडरी मास डिपॉजिट हो जाता है और जनरली ड्राई कंडीशन जो फील्ड के अंदर होती है तो पाउडरी मिल्ड्यू की समस्या देखने को मिलती है। White powdery growth appear the upper side of the leaves and downy mildew के अंदर white cottony growth appear beneath the side of the leaves and ये जो डाउनी मिल्ड्यू की समस्या है ये आपको ह्यूमिड कंडीशन जहां होती है वहां पर ज़्यादातर देखने को मिलती है। ठीक है, इसका राइट आंसर ध्यान रखेंगे बी नंबर ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, Prime Minister Narendra Modi has launched the Pradhan Mantri Samman Nidhi scheme under which how much amount will be provided to year to small and marginal farmer family. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सम्मान निधि योजना की शुरुआत की थी जिसके अंतर्गत छोटे और सीमांत किसान हैं उनको कितने तक की राशि की सहायता प्रदान की जाती है। ए नंबर ऑप्शन पाँच हज़ार, छः हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार, आठ हज़ार। राइट आंसर बनेगा बी नंबर ऑप्शन यानी कि छः हज़ार। देखिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो है उसको चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था और इस योजना की शुरुआत डियर स्टूडेंट आपके कहाँ से हुई थी? गोरखपुर यू पी से। कहाँ से हुई थी? गोरखपुर यू पी से। इसमें छः हज़ार का फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाता है। तीन यानी कि फेज के अंदर दो दो हजार रुपए की तीन किस्तें जो है वो इसमें प्रदान की जाती है। अभी हाल ही के अंदर सत्रहवीं किस्त का स्थानांतरण माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने वाराणसी से किया है, जिसमें नौ पॉइंट दो छह करोड़ किसानों के खाते के अंदर बीस हजार करोड़ रुपए की राशि का स्थानांतरण किया। ये भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये आप लोग याद रख लेना। ठीक है जी, याद रहेगा ये वाली चीज। तो इसके लिए अब यानी कि पहले स्मॉल और मार्जिनल फार्मर के लिए था, फिर इसके अंदर अमेंडमेंट कर दिया गया, अब हर एक फार्मर फैमिली को इसका बेनिफिट मिलता है। राइट ऑप्शन है B number option. Question number चार, which one is wrong for essential oil percentage. आवश्यक तेल परसेंटेज के लिए कौन सा कथन जो है वो गलत है? विटीवर ग्रास के अंदर बोलता है पॉइंट छह से एक पॉइंट दो percent oil content, palmarosa grass के अंदर जीरो पॉइंट दस से जीरो पॉइंट चालीस परसेंट, लेमन ग्रास के अंदर पॉइंट फाइव से पॉइंट एट परसेंट, सिट्रोनेला grass के अंदर पॉइंट तीन से पॉइंट पाँच परसेंट, या ऑल are correct यानी कि सभी सही हैं। निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आपका राइट है? फटाफट से आंसर रॉन्ग है, आ, आंसर देंगे भाई।
देखिए राइट आंसर की बात करें तो इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट है आपका कौन सा, सिट्रोनेला ऑयल, है ना। सिट्रोनेला के अंदर जो है वो आपका वन पॉइंट थ्री परसेंट से लेकर के वन पॉइंट फाइव परसेंट तक जो है वो ऑयल कंटेंट देखने को मिलता है। राइट आंसर आपका क्या बनेगा, डी नंबर, है ना। ऑल are correct हो नहीं सकता, विटीवर में इतना ही होता है, पाल्मरोजा के अंदर इतना ही होता है, लेमन रोज ग्रास जो है आ, उसके अंदर पॉइंट फाइव से पॉइंट एट ही होता है। सिट्रोनेला यानी कि सिम्बोपोगन स्पीसीज, है ना। चलिए इसका राइट आंसर है D number option. Next question है silver revolution is related to. Silver revolution, silver क्रांति किससे संबंधित है? ए नंबर ऑप्शन है पोटैटो प्रोडक्शन से, बी नंबर ऑप्शन है egg production, C number option है फॉडर प्रोडक्शन और डी नंबर ऑप्शन है आपके पास मिल्क प्रोडक्शन और ई नंबर है मीट प्रोडक्शन। बताइए भाई किससे संबंधित है? देखिए राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर बनेगा आपका B number option egg production. Egg production से कौन सी क्रांति रिलेटेड है? सिल्वर रेवोल्यूशन जो है वो आपकी किससे रिलेटेड है? एग प्रोडक्शन से रिलेटेड है। पोटैटो के प्रोडक्शन से कौन सी क्रांति रिलेटेड है? तो वो आपकी राउंड रिवोल्यूशन रिलेटेड है। कौन सी है? राउंड रिवोल्यूशन है। अगर अपन बात करें मिल्क प्रोडक्शन से तो मिल्क प्रोडक्शन से व्हाइट रिवोल्यूशन रिलेटेड है। कौन सी है? व्हाइट रिवोल्यूशन रिलेटेड है। और अगर बात की जाए मीट प्रोडक्शन से तो मीट प्रोडक्शन से आ, कौन सी है डियर स्टूडेंट? आपकी रेड जो रिवोल्यूशन है, लाल क्रांति है, वो आपके टोमेटो प्रोडक्शन और मीट प्रोडक्शन से संबंधित है। इसके साथ टोमेटो का और ध्यान कर लेना, ठीक है। कई बार क्वेश्चन ब्लू रिवोल्यूशन का भी पूछ लिया जाता है, तो ब्लू रिवोल्यूशन जो है वो आपके फिश से रिलेटेड है। और इसके अलावा और कौन सी पूछ ली जाती है, तो यानी कि horticulture से जो है वो आपकी अम्ब्रेला रिवोल्यूशन जो है वो ऑल ओवर horticulture प्रोडक्शन से। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा? B number option. Next question, which flower is the number of one cut flower in international cut flower market? अंतरराष्ट्रीय कट फ्लावर मार्केट में कौन सा फूल नंबर वन कट फ्लावर है? ए नंबर ऑप्शन है मैरीगोल्ड, बी नंबर ऑप्शन है रोज, सी नंबर है टूलिप, डी नंबर है आपका ग्लेडियोलस और ई नंबर ऑप्शन आपके पास है क्राइसेंथेमम। तो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर किसकी ज्यादा मार्केट है भाई, बताइए राइट आंसर क्या बनेगा? देखो अगर अपन बात करें सबसे नंबर ऑप्शन एक, तो इसका राइट आंसर तो बी नंबर ऑप्शन बनेगा। रोज, रोजा इंडिका, रोजेसी फैमिली है ना, रोजा इंडिका रोजेसी इसकी क्या है, फैमिली है, रोजेसी है ना। और मैरीगोल्ड की बात करें तो मैरीगोल्ड टेगेटिस इरेक्टा है ना, टेगेटिस इरेक्टा इसका साइंटिफिक नेम है। फैमिली की अगर मैरीगोल्ड की बात करें तो वो है इसकी एस्ट्रेसी फैमिली। और टूलिप, ट्यूलिप एक पेरेनियल है, क्या है, पेरेनियल है, फैमिली इसकी लीलिएसी है। ट्यूलिप कैसा है, पेरेनियल नेचर का है, पेरेनियल है। फैमिली की बात करें तो टूलिप की कौन सी है? लीलिएसी है। और उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास कौन सा आता है? ग्लेडियोलस। ग्लेडियोलस की फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, इरेडिएसी है। कौन सी है? इरेडिएसी फैमिली जो है वो आपके किसकी मानी जाती है? ग्लेडियोलस की। क्राइसेंथेमम की ध्यान रख लेना, क्राइसेंथेमम की कौन सी है? एस्ट्रेसी फैमिली है। कौन सी है? क्राइसेंथेमम की एस्टेरेसी फैमिली है। ठीक है जी, ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी, मैंने आपको बता दी। इसका राइट आंसर क्या बनेगा? B number option right answer बनेगा। C number next question, what is the process of growing plant in soilless medium is called? यानी कि मिट्टी रहित माध्यम में पौधे उगाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? हाइड्रोपोनिक, एरोपोनिक, विटीकल्चर, आर्बोरिकल्चर और पीसीकल्चर। क्या कहते हैं भाई इस तरीके का? इस तरीके को क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं एरोपोनिक। यहाँ न्यूट्रिशन जो है वो एयर के अंदर दिए जाते हैं, है ना। न्यूट्रिशन जो है वो एयर के अंदर स्प्रे की फॉर्म के अंदर, तो एरोपोनिक के अंदर स्प्रे की फॉर्म में न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाते हैं। राइट आंसर सॉइललेस मीडिया के अंदर, यानी कि बिना पानी मिट्टी रहित अपन जो खेती करते हैं वो आपकी कौन सी है? एरोपोनिक्स है। हाइड्रोपोनिक है यानी कि जहां अपन क्या है वाटर के अंदर, जैसे आपने देखा होगा पाइप्स वगैरह होती है, उनके अंदर क्या होता है, हम लोग यानी कि यहाँ इस तरीके से छेद कर लेते हैं, यहाँ पर प्लांट को क्या कर दिया जाता है, ग्रो कर दिया जाता है। तो इस पानी के अंदर जो न्यूट्रिशनल मीडिया है उसको सॉल्युबलाइज कर दिया जाता है, तो उसे अपन क्या बोलते हैं, हाइड्रोपोनिक बोलते हैं, है ना। ठीक है। और विटीकल्चर की बात करें तो viticulture cultivation and harvesting of grapes, study किसकी करते हैं विटीकल्चर के अंदर, यानी कि ग्रेप्स की। और उसके बाद में आता है आर्बोरिकल्चर, इंडिविजुअल ट्री की स्टडी करते हैं, आर्बोरिकल्चर है। और पीसी कल्चर के अंदर हम लोग किसकी स्टडी करते हैं भाई, यानी कि जो भी हमारे एक्वाटिक्स होते हैं उनके ब्रीडिंग की, उनके रेयरिंग की, इनकी स्टडी करते हैं। फिश की स्टडी को आइटेकोलॉजी कहा जाता है, है ना। इसका राइट आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर तो बनेगा बी नंबर ऑप्शन। ठीक है जी, बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है rose are commercially propagated by, गुलाब का जो प्रवर्धन है आमतौर पर किसके द्वारा किया जाता है? टी और शील्ड बडिंग द्वारा, बी नंबर ग्राफ्टिंग द्वारा, सी नंबर स्टेम कटिंग द्वारा, डी नंबर सीड्स के द्वारा, ई नंबर किसके द्वारा करते हैं, रूट कटिंग के द्वारा करते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा भाई आपका? राइट आंसर होगा टी और शील्ड बडिंग के द्वारा जो है वो हम लोग रोज के अंदर प्रोपोगेशन को अपनाते हैं, है ना। और अगर ग्राफ्टिंग की बात करें तो पलम है, पीच है, चेरी है, इनके अंदर सब में, है ना। किस किस में? पलम है, इसके अलावा अपन बात करें पीच है, इसके अलावा बात की जाए तो आपका कौन सा है, चेरी है। इनके अंदर किसके द्वारा अपनाते हैं, ग्राफ्टिंग के द्वारा। स्टेम कटिंग किसके अंदर, रोज, गन्ना, अंगूर, इनमें लेते हैं, है ना। रोज के अंदर हम लोग यूज कर लेते हैं। शुगर केन के अंदर हम लोग स्टेम कटिंग का बेसिकली सबसे ज़्यादा यूज करते हैं। और सीड्स के द्वारा बात करें तो सीड्स के अंदर हम लोग जैसे कुछ एक सिट्रस ही है, जैसे एसिड लाइम वगैरह है, सीड के द्वारा ही क्या होते हैं, प्रोपोगेट होते हैं। ये क्वेश्चंस एसिड लाइम का जो है वो आपसे I B P S A F O दो हज़ार बाईस का जो एग्जाम था उसके अंदर भी पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन, इसको ध्यान रखेंगे। रूट कटिंग की बात करें तो रूट कटिंग रास्पबेरी है, फिग है, इनके अंदर यूज में ली जाती है। किसमें, जैसे रास्पबेरी हो गया, इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो फिग के अंदर, अंजीर के अंदर जो है वो हम लोग यूज में लेते हैं। तो ये कुछ कॉमर्शियल प्रोपोगेशन मेथड जो इंपॉर्टेंट थे वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। और इस क्वेश्चन के हिसाब से इसका राइट आंसर है रोज जो कमर्शियली प्रोपोगेशन है वो ए नंबर ऑप्शन टी और शील्ड बडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है मैच the following, यानी कि प्रोटीन कंटेंट के साथ हमें क्या करना है, मैच करके बताना है, मिलान करके बताना है। ये कहता है कि ग्राम, अरहर, काउपी और उर्द के इधर प्रोटीन कंटेंट जो है वो आपको दिए गए हैं। आपको बताना है कि कौन सा कोड जो है वो आपका इनके प्रोटीन कंटेंट के लिए सही है, कौन सा कोड प्रोटीन कंटेंट के रिस्पेक्ट के अंदर सही है। देखो भाई, ग्राम की अगर हम लोग बात करें तो ग्राम के अंदर जो प्रोटीन कंटेंट होता है वो होता है इक्कीस परसेंट। कितना परसेंट होता है? इक्कीस परसेंट होता है। अगर हम लोग बात करें अरहर की तो अरहर के अंदर जो प्रोटीन कंटेंट होता है वो बीस से इक्कीस परसेंट होता है। काउपी में बात की जाए चंवला के अंदर तो वो तेईस परसेंट होता है। उर्द के अंदर प्रोटीन कंटेंट की बात करें तो वो कितना होता है? चौबीस परसेंट होता है। हाँ जी, कॉड क्या बनेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? चार तीन दो एक। आंसर क्या बनेगा? चार तीन दो एक। तो राइट आंसर चार तीन दो एक किसी में लिखा हुआ है? बिल्कुल लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका राइट आंसर होगा। हाँ जी, next question, tetrazolium test use for, है ना, टेट्राजोलियम परीक्षण किसके लिए उपयोग किया जाता है? ए नंबर ऑप्शन आपके पास है जर्मिनेशन परसेंटेज के लिए, बी नंबर ऑप्शन आपके पास है जेनेटिक प्योरिटी के लिए, सी नंबर ऑप्शन आपके पास है सीड वाइबिलिटी के लिए, और डी नंबर ऑप्शन है to check of disease, disease के चेक के लिए, ई नंबर ऑप्शन आपके पास है ऑल ऑफ these. तो आपको बताना है यानी कि टेट्राजोलियम जो टेस्ट है वो किसके लिए प्रयोग में लिया जाता है। चलिए भाई, राइट आंसर की बात करें तो सीड वाइबिलिटी है, जीवन क्षमता के परीक्षण के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। जर्मिनेशन परसेंटेज जांचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आ, पेपर ब्लॉटर टेक्निक, यानी कि पेपर को गीला करके उसके अंदर हम लोग सीड को डाल करके क्या करवाते हैं, जर्मिनेट करवाते हैं। सीड जर्मिनेट करवा करके, सीड जर्मिनेट करवा करके, है ना, जो टॉवल होता है या पेपर होता है उसको गीला करके छोड़ देते हैं, उसमें सीड डाल देते हैं। जैसे मान लीजिए हंड्रेड नंबर ऑफ सीड डाले, उसमें से ग्रो कितने हुए, यानी कि अस्सी ग्रो हुए, तो उसका जर्मिनेशन परसेंटेज कितना हो गया, अस्सी परसेंट। तो इस तरीके से हम लोग सीड को जर्मिनेट करवा करके देखते हैं। जेनेटिक प्योरिटी के लिए अगर हम लोग बात करें तो ग्रो आउट टेस्ट जो है वो यूज़ किया जाता है। कौन सा टेस्ट यूज़ करते हैं? ग्रो आउट टेस्ट जो है वो आपका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो, वायरस के परीक्षण के लिए कौन सा टेस्ट यूज किया जाता है? एलिजा टेस्ट हम लोग वायरस परीक्षण के लिए काम में लेते हैं। अगर बात की जाए बैक्टीरिया के जांच के लिए तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के जांच के लिए हम लोग काम में लेते हैं ऊज टेस्ट। कौन सा टेस्ट यूज लेते हैं? ऊज टेस्ट। और ये जस्ट लास्ट ईयर यानी कि जो I B P S A F O का एग्जाम हुआ था उसके अंदर ये वाला क्वेश्चन बैक्टीरिया वाला ऊज टेस्ट वाला आपसे पूछा गया था। राइट आंसर इसका जो बनेगा वो सी नंबर ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, the main disease of gram is wilt which is caused by the fungus Fusarium oxysporum. चने का मुख्य रोग विल्ट है जो फफूंद फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के कारण होता है। कौन सी किस्म इस रोग के प्रति प्रतिरोधी है? कौन सी किस्म जो है वो इस रोग के प्रति प्रतिरोधी है? ए नंबर ऑप्शन है गौरव, बी नंबर ऑप्शन है G N G one four six, C number option है अवरोधी, डी नंबर ऑप्शन है पूसा दो सौ इकसठ, ई नंबर ऑप्शन है जे जी ग्यारह, है ना। तो मेन डिजीज जो ग्राम की है यानी कि चने का जो मुख्य रोग है उसके अंदर जो बीमारी लगती है विल्ट की, है ना, उसका रोग कारक आपका फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम है, उसके रेजिस्टेंट वेराइटी कौन सी है भाई? राइट आंसर देंगे भाई फटाफट से। देखिए भाई राइट आंसर इसका जो बनेगा वो सी नंबर ऑप्शन है। कौन सा है? सी नंबर ऑप्शन है। देखिए जो विल्ट बीमारी होती है उसके अंदर बेसिकली प्लांट का जो यानी कि जाइलम और फ्लोएम सिस्टम होता है, है ना। जाइलम और फ्लोएम क्या होते हैं, सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। जाइलम फ्लोएम, अगर जाइलम फ्लोएम प्रॉपर काम नहीं करेंगे प्लांट न तो न्यूट्रिएंट अपटेक कर पाएगा ना वाटर अपटेक कर पाएगा, जिसके कारण पौधा जो है वो आपका सूख जाएगा, यानी कि विल्ट की समस्या में रूट जो है वो आपकी इनएक्टिव हो जाती है, ब्राउनिंग देखने को मिलती है। तो अवरोधी वेराइटी इसके प्रति रेजिस्टेंट है। गौरव जो वेराइटी है वो एस्कोकाइटा ब्लाइट एक समस्या होती है चने के अंदर ही, उसके प्रति प्रतिरोधी है। कौन सी समस्या होती है? एस्कोकाइटा ब्लाइट। एस्कोकाइटा ब्लाइट के प्रति क्या मानी जाती है? रेजिस्टेंट मानी जाती है। इसका राइट आंसर क्या बनेगा? सी नंबर ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट देखिए, next question twelve number question, which of the following pair is wrongly regarding foundation seed isolation distance, यानी कि निम्न में से आइसोलेशन डिस्टेंस के रिस्पेक्ट के अंदर कौन सा आ, जो है वो आपका गलत है। तो बताना है भाई आइसोलेशन डिस्टेंस के आधार पर बीज पृथक्करण दूरी के संबंध में कौन सा गलत है। बार्ले है, वीट है, पीडी, सोयाबीन, ग्राउंडनट में बोलता है तीन मीटर रखते हैं, सोरगम में कहता है दो सौ मीटर रखते हैं, ग्राम में कहता है ग्राम के अंदर दस मीटर रखते हैं, सेल्फ पॉलिनेटेड के अंदर बोलता है पचास मीटर रखते हैं, और नन ऑफ these यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए राइट आंसर जो है वो आपका कौन सा है, राइट आंसर कौन सा है बताओ भाई फटाफट से। देखो भाई सर्टिफाइड के अंदर भी कितना रखा जाता है, इसके अंदर तीन मीटर है। सर्टिफाइड के अंदर भी इनमें कितना रखते हैं, तीन मीटर जो है वो इनमें सर्टिफाइड के अंदर रखते हैं। ग्राम के अंदर सर्टिफाइड के अंदर बात करें, ग्राम के सर्टिफाइड सीड प्रोडक्शन के अंदर आइसोलेशन डिस्टेंस की बात करें तो वो फाइव मीटर है। सेल्फ पोलिनेटेड के अंदर पचास मीटर जो है वो नहीं रखी जाती। इसके अंदर सेल्फ पोलिनेटेड के अंदर आपकी लगभग जो है वो तीन मीटर के लगभग ही रखी जाती है। सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप के अंदर कभी भी आइसोलेशन डिस्टेंस जो है वो हम लोग ज़्यादा नहीं रखेंगे। जो हाईली क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप होती है उनके बीच आइसोलेशन डिस्टेंस को हम लोग क्या करते हैं, बढ़ा करके रखते हैं। याद रहेगा ये वाला कंसेप्ट, यहां से भी हर साल क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, इसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लेना है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास जो आता है तेरह नंबर क्वेश्चन, सॉरी तेरह नंबर ही था ना, हाँ तेरह number. Fenugreek seeds are treated which rhizobium species. Fenugreek seeds जो है आ, वो कौन सी राइजोबियम स्पीसीज के द्वारा ट्रीट किए जाते हैं। Last year I B P S A F O के अंदर इसी यानी कि जो इंडेक्स होती है इसकी राइजोबियम कल्चर की, वहां से क्वेश्चन आया था I B P S A F O दो हज़ार तेईस के अंदर। देखो भाई ए नंबर ऑप्शन कहता है कि राइजोबियम मेलिलोटाई हो सकता है आंसर, बी नंबर ऑप्शन कहता है राइजोबियम ट्राइफोलाई होगा, सी नंबर ऑप्शन कहता है राइजोबियम लेग्यूमिनेसीरम होगा, डी नंबर ऑप्शन कहता है राइजोबियम जैपोनिकम होगा, ई नंबर ऑप्शन कहता है राइजोबियम फ्रेडी होगा। तो कौन सी स्पीसीज जो है वो हम लोग काम के अंदर लेते हैं भाई फेन्यूग्रिक के सीड ट्रीटमेंट के अंदर। देखिए भाई फेन्यूग्रिक के सीड ट्रीटमेंट की बात करें तो उसके लिए यूज में लिया जाता है फेन्यूग्रिक, है ना। फेन्यूग्रिक किसको बोलते हैं, मेथी को बोलते हैं भाई। मेथी के लिए हम लोग काम में लेते हैं राइजोबियम मेलिलोटाई। कौन सा, राइजोबियम मेलिलोटाई। देखो भाई राइजोबियम ट्राइफोलाई हम लोग लेते हैं बरसीम में काम में। किसमें काम में लेते हैं, बरसीम, क्योंकि बरसीम के नाम से याद रहेगा। ट्राइफोलियम एलेक्जेड्रिनम, है ना। ट्राइफोलियम ट्राइफोलाई किसके लिए यूज में लिया जाता है, बरसीम के लिए। राइजोबियम लेग्यूमिनेसीरम की अगर हम लोग बात करें तो राइजोबियम लेग्यूमिनेसीरम बेसिकली हम लोग किसके लिए, लेग्यूम्स के अंदर, और लेग्यूम के अंदर भी बेसिकली कौन सा, एक तो पी पाइसम सेटाइवम, और दूसरा अगर अपन बात करें तो लेंटिल, और लेंटिल की बात करें तो लेंस कुलिनेरिस। कौन सा, लेंस कुलिनेरिस साइंटिफिक नेम होता है लेंटिल का, साइंटिफिक नेम भी इंपॉर्टेंट है पी का पाइसम सेटाइवम, और इसको आप लोग ध्यान रख लेना। डी नंबर ऑप्शन में है राइजोबियम जैपोनिकम। कौन सा है, राइजोबियम जैपोनिकम, ये हम लोग यूज में लेते हैं, सोयाबीन हो गया।
सोयाबीन के लिए यूज में लेते हैं। काउपी के लिए जो है, काउपी जिसे अपन क्या बोलते हैं, चंवला बोलते हैं ना, तो काउपी के लिए इसको क्या है, यूज में लिया जाता है। और अगर और किसके लिए अपन यूज में ले सकते हैं, जैपोनिकम को ग्राउंड नट के अंदर भी हम लोग यूज लेते हैं, मूंगफली के अंदर। तो ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट थे, इनको आप लोग याद रख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर तो आपको पता ही चल गया कौन सा होगा, ए नंबर ऑप्शन होगा। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है press mud is use to reclamation which soil. Press mud का यूज जो है वो किस प्रकार की मृदाओं के सुधारण में किया जाता है। हर साल फेवरेट टॉपिक है I B P S A F O का, यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोग अच्छे तरीके से चाहे गांठ बांध लेना, एक पूछा ही पूछा जाना है। I B P S A F O दो हज़ार बाईस तेईस हर साल इक्कीस के अंदर लगातार आपका जो यानी कि अमेंडमेंट सॉइल का है वहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। ए नंबर ऑप्शन है saline soil, B number alkaline, C number acidic soil, D number है ब्लैक सॉइल और ई ई नंबर ऑप्शन जो है वो आपका कौन सा आएगा, ऑल ऑफ the above, यानी कि सभी के अंदर हम लोग यूज लेते हैं। बताओ भाई किसके लिए यूज किया जाता है। प्रेस मड का यूज करते हैं बेसिकली एल्कलाइन सॉइल के अंदर। प्रेस मड का यूज जो है वो बेसिकली किसके अंदर यूज में लिया जाता है, एल्कलाइन सॉइल के मैनेजमेंट के अंदर। और अगर अपन बात करें सेलाइन सॉइल के मैनेजमेंट के अंदर, तो सेलाइन के अंदर हम लोग लीचिंग में यूज करते हैं, साल्ट को सॉल्युबलाइज करके घोल करके उसकी लीचिंग करवा दी जाती है। और एसिडिक मृदाओं के सुधारण के अंदर हम लोग किसका यूज करते हैं भाई, लाइम का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, लाइम स्टोन का बेसिकली क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। राइट आंसर जो बनेगा वो है B number option. Next question, which of the following is huskless variety of barley. निम्न में से कौन सी वेराइटी जो है बार्ले की हस्कलेस वेराइटी है। हस्कलेस वेराइटी आपको बतानी है भाई बार्ले की कौन सी है, बताओ भाई फटाफट से राइट आंसर देंगे कौन सा है। ए नंबर ऑप्शन कहता है डोलमा है, बी नंबर हिमानी है, सी नंबर आपके कैलाश है और डी नंबर आपकी कौन सी है, बी एल टू है और डी ई नंबर ऑप्शन जो है वो आपके पास कौन सा है, ए बी सी यानी कि तीनों है। बताओ भाई राइट आंसर जो है वो आपका कौन सा बनेगा, बताओ राइट आंसर कौन सा बनेगा।
डोलमा तो वैसे रेनफेड एरिया के लिए भी सूटेबल है, और डोलमा और कैलाश की बात करें तो ये रस्ट के प्रति भी रेजिस्टेंट है। और अगर पूछ लिया जाए कि आपकी हस्कलेस वैरायटी, तो डोलमा, हिमानी और कैलाश तीनों की तीनों हस्कलेस वैरायटी है। कैसी है? हस्कलेस वैरायटी है। और साल्ट रेजिस्टेंट वैरायटी की बात करें, साल्ट रेजिस्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साल्ट रेजिस्टेंट वैरायटी बार्ले की कौन सी है भाई? तो बार्ले की साल्ट रेजिस्टेंट वैरायटी है आपकी बिलाड़ा टू, जिसे बी एल टू कहते हैं। और इसमें आपसे पूछा था हस्कलेस, तो ऑप्शन क्या बना गया? ई नंबर जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा। Next question, whiptail in cauliflower is cause deficiency of which nutrient? यानी कि फूल गोभी में जो विपटेल रोग होता है या जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है वो किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? ए नंबर ऑप्शन जिंक है, बी नंबर ऑप्शन बोरोन है, सी नंबर ऑप्शन आपके पास एफ ई है, डी नंबर ऑप्शन मॉलिब्डेनम है और ई नंबर ऑप्शन की बात करें तो वो आपके पास कौन सा है डियर स्टूडेंट्स? एम एन है। कौन सा है? एम एन है। ठीक है, तो बताओ भाई विपटोल जो है वो किसके कारण होता है? ये तो आपको भी पता है भाई, मॉलिब्डेनम की कमी के कारण होता है। राइट आंसर क्या है? डी नंबर ऑप्शन है। जिंक के कारण आपका क्या हो जाता है? ग्रोथ रुक जाती है भाई, ग्रोथ क्या हो जाती है? रुक जाती है। इसके साथ साथ आपको और क्या देखने को मिलता है? क्लोरोसिस भी जिंक की कमी के कारण देखने को मिलता है। बोरॉन की कमी, जो बोरॉन है ये फ्लोरिंग फ्लोर फॉर्मेशन वगैरह के लिए क्या होता है? रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके अलावा ब्रीडिंग के अंदर भी बोरॉन कंपोनेंट न्यूट्रिएंट काम में आता है और ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। एफ ई की बात करें तो एफ ई के कारण यानी कि आयरन की कमी के कारण इंटरवेनल क्लेरोसिस यंग पत्तियों में देखने को मिलती है। इंटरवाइनल क्लोरोसिस, इंटरवाइनल क्लोरोसिस आपको यंग पत्तियों के अंदर, यंग लीव्स के अंदर क्या है देखने को मिलती है। यील्ड भी कम आती है। ये इसका क्या है? मेन सिम्टम है। आपको मेन सिम्टम ध्यान, whiptail, whiptail D number option यानी कि मॉलिब्डेनम इसका राइट आंसर होगा। हेमन का तो पता ही है, येलो पैचेज अपीयर हो जाते हैं लीव्स एरिया पर। आर जेड उन्नीस variety belong to which crop? R Z उन्नीस किस्म जो है वो किस फसल से संबंधित है? ए नंबर ऑप्शन फेन्यूग्रिक से है, बी नंबर क्यूमिन से है, तीन नंबर कोरिएंडर से है, चार नंबर फेनल से है, पांच नंबर आपका ऑप्शन है स्पाइनेज से संबंधित है। किससे संबंधित है? स्पाइनेज से संबंधित है। बताओ भाई किससे है? आर जेड, अरे आर जेड, जेड जीरा, आर राजस्थान, राजस्थान जीरा उन्नीस वैरायटी किसकी है भाई? किसकी वैरायटी है? जीरे की होगी तो जीरे की होगी तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि बोले तो क्यूमिन होगा। कौन सा? क्यूमिन। आपने देखा होगा राजेंद्र करके जो वैरायटी आती है वो आपके किसकी है? फेन्यूग्रिक की है। तो राजेंद्र क्रांति हो गया, वो आपकी वैरायटी किसकी आएगी? फेन्यूग्रिक की। राजेंद्र से इंपॉर्टेंट वैरायटी बनती है भैया ना। एक आर एम टी तीन सौ तीन भी इसकी वैरायटी है। कौन सी? आर एम टी तीन सौ तीन भी किसकी वैरायटी है? फेन्यूग्रिक की है। अब बात आती है हमारे पास नेक्स्ट कोरिएंडर। तो कोरिएंडर की कौन सी है? कुंभराज है, अर्काइशा है, कुंभराज है, अर्काइशा है।
कुंभराज वेराइटी है, अर्का ईशा वेराइटी है। ये भी आपकी किसकी इंपॉर्टेंट वेराइटी है, आपकी कोरिएंडर की वेराइटी है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास आता है कि फेनल की कौन सी है, तो फेनल की वो आर जेड थी, ये आर एफ होगी। आर एफ सीरीज जो है वो आपके किसकी होगी, फेनल की, आर एफ एक सौ एक, आर एफ एक सौ पच्चीस, तो ये आपके किसकी है, फेनल की इंपॉर्टेंट वेराइटी। चारों की चारों इंपॉर्टेंट स्पाइसेस क्रॉप हम लोग पढ़ते हैं, याद रहेगा भाई। राइट आंसर क्या बनेगा इसका, बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, the first K V K was establish उन्नीस सौ चौहत्तर एट, यानी कि पहला जो केवीके है वो कब बना था, उन्नीस सौ चौहत्तर के अंदर बना था। कहां पर बना था भाई, ये आपको ध्यान रखना है, पौंडीचेरी के अंदर। कहां पर बना था, पांडिचेरी के अंदर बना था। कब बना था, उन्नीस सौ चौहत्तर के अंदर बना था। भारत के अंदर टोटल नंबर ऑफ केवीकेज की बात करें तो वो कितने हैं, सात सौ बत्तीस केवीके हैं। कितने हैं, सात सौ बत्तीस केवीके हैं। केवीके की सक्सेस का क्रेडिट जो है वो किसको जाता है, चंद्रिका प्रसाद को। किसको जाता है, चंद्रिका प्रसाद को। ये वाला क्वेश्चन केवीके से रिलेटेड बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अंदर एएफओ का पेपर हुआ था। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अंदर एएफओ का पेपर हुआ था दो हज़ार इक्कीस बाईस के अंदर, इक्कीस बाईस के अंदर। उसमें चंद्रिका प्रसाद वाला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि केवीके की सक्सेस का क्रेडिट किसको जाता है, तो वो चंद्रिका प्रसाद जी को जाता है। राइट आंसर बनेगा D number option. Next question आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, What is the basic purpose of topping and desuckering tobacco, यानी कि तंबाकू की टॉपिंग और डी सकरिंग का मुख्य उद्देश्य क्या है। ए नंबर ऑप्शन कहता है to reduce the height of the plant, B number to expand the branches, तीसरा है diverting energy nutrient from the flower head to petals to reduce the growth of plant, और डी ई नंबर ऑप्शन कहता है ऑल ऑफ these. हाँ जी भाई, इसका राइट आंसर क्या बनेगा भाई, राइट आंसर जो है वो क्या बनेगा भाई, एनर्जी को डाइवर्ट करते हैं हम लोग फ्लोर रीजन से, है ना, तो राइट आंसर क्या बनेगा, सी नंबर ऑप्शन। हाँ जी, डी सकरिंग क्या होता है, सकर्स को रिमूव करना। डी सकरिंग क्या होता है, सकर्स को रिमूव करना, सकर्स रिमूव करना डी सकरिंग हो गया। और टॉपिंग की बात करते हैं तो टॉप पोर्शन को क्या कर दिया जाता है, रिमूव कर दिया जाता है, जिससे एनर्जी क्या फैले साइडों के अंदर, नंबर ऑफ लीव्स क्या है ज्यादा आए, है ना, वेजिटेटिव ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए। राइट आंसर क्या बनेगा, सी नंबर ऑप्शन। देखो नेक्स्ट आता है how many registered breed of यानी कि बफेलो, बफेलो की कितनी रजिस्टर्ड ब्रीड है, तो बफेलो की रजिस्टर्ड ब्रीड आपको बतानी है भाई, कितनी रजिस्टर्ड ब्रीड है, तो ये आपका राइट आंसर क्या बनेगा, बफेलो की रजिस्टर्ड ब्रीड है आपकी कितनी, ट्वेंटी रजिस्टर्ड ब्रीड है। कितनी ब्रीड है, ट्वेंटी रजिस्टर्ड ब्रीड है। नेक्स्ट देखो भाई, नेक्स्ट हमारे पास आता है ultra dwarf root stock of apple is, यानी कि अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक जो है वो एप्पल का कौन सा है? अल्ट्रा ड्वार्फ। तो अल्ट्रा ड्वार्फ की बात करें तो कौन सा है भाई? ये आपका आंसर ही मार्क है यहाँ, तो आपको पता ही चल जाएगा एम ट्वेंटी सेवन जो है वो अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक है, है ना, अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक है। क्लियर है। और एप्पल का साइंटिफिक नेम भी आप लोग मानेंगे नहीं, जो मेलस डोमेस्टिका है ये वाला डोमेस्टिका, ये वाला आपसे पूछा गया था I B P S A F O दो हज़ार बाईस का। जब आप लोग पेपर उठाएंगे तो एप्पल का साइंटिफिक नेम आपसे पूछा गया था। साइंटिफिक नेम क्या होता है भाई? मेलस डोमेस्टिका इसका साइंटिफिक नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Mehsana is the cross. Mehsana जो है वो किसका क्रॉस होता है? मेहसाना जो है वो किसका क्रॉस होता है? तो एम एम एस इसकी एक शॉर्ट ट्रिक होती है। मेहसाना क्या है? मुर्रा इंटू सूरती का क्रॉस है। किसका? Murrah into Surti. Right option याद रखेंगे मेहसाना का, सी नंबर ऑप्शन जो है वो राइट आंसर बनेगा। मेहसाना जो ब्रीड है उसका ओरिजिनेशन कहाँ से माना जाता है? गुजरात से माना जाता है। कहाँ से माना जाता है भाई? गुजरात से इसका ओरिजिनेशन माना जाता है। मेहसाना का नेटिव प्लेस बड़ौदा का क्षेत्र गुजरात के अंदर, ठीक है। सिकल शेप के इसके हॉर्न देखने को मिलते हैं। इसके सींग किस तरीके के होते हैं? मेहसाना जो ब्रीड होती है सिकल शेप, आरी नुमा जो है वो इसके सींग देखने को मिलते हैं, सिकल शेप, है ना। तो इसका क्रॉस मुर्रा इंटू सूरती का क्रॉस है, मुर्रा इंटू सूरती का। मुर्रा के अंदर fat percentage jet black colour की कौन सी होती है? मुर्रा होती है ना, ये भी ध्यान रख लेना। मुर्रा का इंपॉर्टेंट कैरेक्टर क्या होता है? जेट ब्लैक कलर की होती है, गहरे काले रंग की होती है। फैट परसेंट की बात करें तो सेवन परसेंट होती है। सबसे ज्यादा फैट परसेंट किसमें देखने को मिलता है? भदावरी के अंदर देखने को मिलता है। किसमें? भदावरी के अंदर देखने को मिलता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप लोग याद रख लेना। हाँ सॉरी, ये क्वेश्चन हिंदी के अंदर देखेंगे आप लोग। यहाँ से देखो, सीगाटोका लीफ स्पॉट जो है वो किसकी विनाशकारी बीमारी है? सीगाटोका जो डिजीज है वो आपकी किसकी है? तो सीगाटोका भाई बनाना की डिजीज है ना, किसकी है? बनाना की है। केले के अंदर सीगाटोका लीफ स्पॉट की समस्या सबसे ज्यादा रहती है। राइट आंसर क्या बनेगा? D number option. Next देखिए, एस्ट्रस साइकिल ऑफ गोट, यानी कि बकरी का कामोत्तेजना चक्र कितने दिन का होता है, यानी कि एस्ट्रस साइकिल जो है वो आपका कितने दिन का माना जाता है बकरी का। तो बकरी का बात करें तो बकरी का होता है इक्कीस डेज का। कितने डेज का होता है? इक्कीस डेज का। साढ़े सोलह दिन किसका होता है? भेड़ का होता है। ये वाला क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम के अंदर दो हज़ार बाईस के एग्जाम के अंदर पूछा गया था कि भेड़ का जो है यानी कि एस्ट्रस साइकिल कितने दिन का होता है, तो साढ़े सोलह दिन का होता है। बफेलो का बात करें बफेलो का कितने दिन का होता है? ये भी इक्कीस दिन का होता है। काऊ की बात करें तो ये भी इक्कीस डेज का होता है। I think मेरे हिसाब से पिग का बात करें तो इसका भी कितने दिन का होता है? इक्कीस डेज का होता है। कितने का होता है? इक्कीस डेज का। और और तो कौन सा याद रखोगे? और एक कैमल का याद रख लेना। कैमल का कितने दिन का होता है? दस दिन का होता है, टेन डेज का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है find out important variety of sapota. ये क्वेश्चन आपका दो हज़ार इक्कीस बाईस के अंदर जो I B P S A F O का एग्जाम हुआ था उसके अंदर नाबार्ड नॉर्म्स में हम लोग पढ़ते हैं मदर ऑर्चार्ड को एस्टेब्लिश करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट वेराइटियां। आ, तो ये क्वेश्चन आपसे वहां तो ये पूछा गया था कि काली पत्ती और cricket ball is a variety of, ऐसा क्वेश्चन था। लेकिन यहाँ पूछ लिया कि सापोटा की वैरायटी कौन सी है। तो भाई सापोटा की वैरायटी कौन सी है? पहला A number option Kirti Bharati, B number option Kali Patti, C number cricket ball, D number B C और ई नंबर है ई बी सी। बताओ भाई इसका राइट आंसर कौन सा बनेगा? तो तीनों ही वेराइटियां इसकी है, राइट आंसर कौन सा बनेगा? ई नंबर ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट है a nature method of colony multiplication in which a part of colony leave the hive establish somewhere else. यानी कि जब मक्खियां छत्ता छोड़ करके जो है वो चली जाती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं भाई? उसे हम लोग बोलते हैं स्वार्मिंग। क्या है? स्वार्मिंग। कॉलोनी गुणन की एक प्राकृतिक विधि जिसमें कॉलोनी का एक हिस्सा छत्ते को छोड़कर कहीं और चला जाता है, सम पार्ट ऑफ यानी कि कॉम जो है वो दूसरी जगह चला जाता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? स्वार्मिंग बोलते हैं। उसे हम लोग क्या बोलते हैं? स्वार्मिंग बोलते हैं। एब्सकॉन्डिंग किसे बोलते हैं? कंप्लीटली जब माइग्रेशन हो जाता है, कॉलोनी का कंप्लीट माइग्रेशन होना ड्यू टू नेचुरल इम्यूनिटी या अदर किसी रीजन की वजह से, वो क्या कहलाता है? एब्सकॉन्डिंग कहलाता है। सुपर सेड्यूरिंग बात करते हैं जब हमारे पहले की जो फीमेल होती है उसकी फैकंडिटी कम हो जाती है, एगलिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, उस टाइम दूसरी कमीन आती है और उसको रिप्लेस कर जाती है। तो छत्ते के अंदर एक सिचुएशन ऐसी आती है जिस दौरान एक यानी कि रानी मक्खी की जगह दो मक्खी हो जाती है, लेकिन दूसरी उसको स्किप करके चली जाएगी, लेकिन कुछ समय तक वो दोनों एक साथ रहती है, उसे अपन बोलते हैं सुपर सेड्योर। उसे हम लोग क्या बोलते हैं? सुपर सेड्योर बोलते हैं। और ड्रेथ पीरियड जब फूड की अवेलेबिलिटी नहीं होती है उसे डिरेथ पीरियड बोलते हैं और गट पीरियड बोलते हैं हम लोग जब यानी कि फूड अवेलेबिलिटी प्रॉपर होती है। तो ड्रेथ होता है ड्राई पीरियड जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं। Trophallaxis food to food transmission, mouth to mouth food transmission क्या कहलाता है? Mouth to mouth food transmission क्या कहलाता है डियर स्टूडेंट्स? ट्रोफोलैक्सिस कहलाता है। क्या कहलाता है? ट्रोफोलैक्सिस कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा? A number option. Next question ध्यान रखेंगे, the red colour The red colour in tomato due to the pigment of, यानी कि टमाटर का जो लाल रंग है वो किसके कारण होता है? एंथोसाइनिन, क्विरेसेटिन, लाइकोपीन या कैरोटीन या पेलार्गोडीन। तो भाई किसके कारण होता है टोमेटो का रेड कलर? टोमेटो के रेड कलर का रीजन क्या है भाई? टोमेटो का रेड कलर का रीजन है भाई लाइकोपीन, है ना। लाइकोपीन इक्कीस से चौबीस पर तो बढ़िया बनता है और सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से जब तापमान अबोव चला जाता है तो लाइकोपीन फॉर्मेशन क्या हो जाता है? बंद हो जाता है। अब ये ध्यान रखेंगे एंथोसाइनिन के कारण जो है वो एप्पल का रेड कलर होता है। किसका रेड कलर होता है? एप्पल का रेड कलर एंथोसाइनिन के कारण होता है। क्यूरेसिटिन जो है वो प्याज के अंदर पीला रंग, अनियन जो येलो कलर होता है वो किसके कारण होता है? क्यूरेसिटिन के कारण होता है। कैरोटीन किसके अंदर पाया जाता है? गाजर के अंदर पाया जाता है। किसके अंदर देखने को मिलता है? गाजर के अंदर देखने को मिलता है, है ना। कैरोटीन ऑरेंज कलर जो अपन कैरोट के अंदर बात करें तो वो किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण देखने को मिलता है। पेलार्गोडीन की बात करें तो आपका यानी कि ऑरेंज कलर अनार के अंदर, पेलार्गोडीन किसमें होता है? अनार का ऑरेंज कलर। तो ये कुछ एक बेसिक यानी कि कंपोनेंट जो अलग अलग कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। राइट आंसर इसका डियर स्टूडेंट्स आपका बनेगा C number option. Right answer क्या बनेगा? राइट आंसर क्या बनेगा? सी नंबर ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर बनेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of differential lock on a tractor. Tractor पर डिफरेंशियल लॉक का क्या कार्य होता है? Synchronize wheel speeds, enhance comfort, improve fuel efficiency, prevent overheating, wheel balancing. तो मेन काम क्या होता है ट्रैक्टर पर डिफरेंशियल लॉक का? तो व्हील का काम होता है कि उनके व्हील के बीच संतुलन का काम करता है। राइट आंसर बनेगा सॉरी व्हील के अंदर सिंक्रोनाइज व्हील स्पीड करना भाई, है ना। व्हील बैलेंसिंग का काम नहीं होता है। दोनों की स्पीड को एक साथ, यानी कि ट्रैक्टर जब कई बार फंस जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंशियल लॉक उस टाइम क्या करता है, दोनों टायरों को एक साथ गति करवाता है, सिंक्रोनाइज करवाता है। Right answer A number. For potato tuberization night temperature should be, आलू में कंद बनने के लिए रात का तापमान जो है वो आपका कितना होना चाहिए भाई? राइट टेम्परेचर should be होना चाहिए बीस डिग्री सेल्सियस, और चौबीस डिग्री सेल्सियस के ऊपर वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है। चौबीस डिग्री सेल्सियस जो तापमान होता है तो उसके ऊपर प्लांट की वेजिटेटिव ग्रोथ होती है। कौन सी ग्रोथ होती है? वेजिटेटिव ग्रोथ जो है वो चौबीस डिग्री सेल्सियस पर होती है। ट्यूबराइजेशन के ऊपर बैड इंपैक्ट कब बनता है? जब तापमान कितना हो जाता है, तीस डिग्री सेल्सियस हो जाता है, तो ट्यूबराइजेशन के ऊपर ट्यूबराइजेशन के ऊपर जो है वो नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलता है। ओके है बात क्लियर है आप लोगों को ये वाला कंसेप्ट ट्यूबर से रिलेटेड? स्टोरेज के लिए आपको कितना तापमान चाहिएगा? आ, दो से तीन, या आप ऐसे याद रख सकते हो दो पॉइंट दो से तीन डिग्री सेल्सियस और पचहत्तर से अस्सी परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी पोटैटो के अंदर स्टोरेज कंडीशन के लिए आइडियल है।
ओके, चलिए भाई next question, which of the following statement is wrong with respect to MNREGA. MNREGA के संबंध में कौन सा कथन गलत है? Legal guarantee for hundred days employment, ये बात तो ठीक है। जिला panchayat is the principal form for wage seekers to make demand, यानी कि जिला पंचायत वेतन चाहने वालों के लिए मांग करने का मुख्य मंच है। मनरेगा हरित और सभ्य कार्य प्रदान करता है। तो भाई इसका राइट आंसर क्या बनेगा? इसका राइट आंसर जो है वो क्या बनेगा भाई? दो नंबर स्टेटमेंट है या एक नंबर स्टेटमेंट है, कौन सा है? कौन सा कथन गलत है? बिल्कुल मनरेगा जो है वो आपका प्रोवाइड करता है ग्रीन और डिसेंट वर्क, ये बात तो सही है। लीगल गारंटी है हंड्रेड डेज की, लेकिन ये मेरे को ठीक नहीं लगा ऑप्शन, रॉन्ग ही पूछा था, तो आपका C number option only second. Next question, pungency in chillies is due to, है ना, मिर्च में तीखेपन का कारण क्या है? मिर्च के अंदर तीखेपन का कारण होता है भाई आपका कौन सा? कैप्सिसिन। कौन सा होता है? कैप्सिसिन होता है। और मिर्च के अंदर जो यानी कि तीखेपन का तो ये है, कलर रिस्पॉन्सिबल के लिए कौन होता है? वो आपका कैप्सिथीन होता है। कौन सा होता है? कैप्सिथीन। इसका right answer A number option. Next है under K C C what is the amount given for permanent disability and death of farmer. जब फार्मर की डेथ हो जाए या परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाए तो उस केस के अंदर कितना रुपया दिया जाता है अंडर के सी सी? पच्चीस, साठ हजार, एक लाख, पचास हजार, तीस हजार। राइट आंसर बनेगा डी नंबर ऑप्शन। कितना दिया जाता है? पचास हजार। के सी सी की बात करें तो के सी सी कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे के अंदर आया था। नाबार्ड की क्या थी? रिकमेंडेशन थी। नाबार्ड ने इसको डिजाइन किया था। रिकमेंडेशन किसकी थी? आर वी गुप्ता कमेटी की रिकमेंडेशन थी। ऑब्जेक्ट क्या था कि फार्मर को क्या मिले? शॉर्ट टाइम क्रेडिट मिले। क्या था? शॉर्ट टाइम क्रेडिट मिले फार्मर को। रेट ऑफ इंटरेस्ट इसमें डिसाइडेड था नाइन परसेंट, दो परसेंट इसमें था इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम के तहत माफ, तीन परसेंट इसके अंदर था प्रॉम्प्ट रीपेमेंट इंसेंटिव, और उसके बाद आफ्टर सब्सिडाइज रेट जो एक्चुअल अमाउंट ऑफ या actual rate of interest paid by the farmer वो था फोर परसेंट। ये था के सी सी। और इसमें जो आपके फार्मर डेथ केस के केस में सैंक्शन लिमिट कितनी होती है तो वो है D number option. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which initiative by the Indian government aim to concept A P M C mandi for a unified national agriculture market offering digital services to trader, farmer, producer organisation. Bharat सरकार की किस पहल का उद्देश्य व्यापारियों, किसानों, उत्पादक संगठनों को डिजिटल सेवाएं प्रदान करते हुए एकीकृत राष्ट्रीय कृषि बाजार के लिए ए पी एम सी मंडियों को जोड़ना है? ऐसी कौन सी योजना चलाई गई थी? ऑप्शन नंबर एक कहता है national e governance plan in agriculture, B number digital public infrastructure for agriculture, C number sub mission on agriculture mechanisation और डी नंबर है नेशनल agriculture मार्केट और ई नंबर है पी एम किसान। तो बताओ भाई राइट आंसर कौन सा बनेगा?
तो राइट आंसर आपका कौन सा है? नेशनल agriculture मार्केट, मंडियों को ऑनलाइन किया गया था, वो है ई नाम scheme. One nation one market, one nation one market इसका मेन ऑब्जेक्टिव था और इसकी जो टैगलाइन थी वो उत्तम फसल उत्तम इनाम, उत्तम फसल उत्तम इनाम, ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। इनाम। पीएम किसान तो आपको पता ही है, चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को आया था, ये आप दो ध्यान रखना। Sub mission on agriculture mechanisation दो हज़ार चौदह पंद्रह में आया। कस्टम हायरिंग सेंटर और अन्य जो सेंटर को प्रमोट करके बढ़ाना। नेक्स्ट आता है what should be the suitable temperature in cold storage for storage of banana. केले के भंडारण के लिए यानी कि कौन सा आइडियल स्टोरेज जो है वो माना जाता है, तापमान कितना आइडियल माना जाता है भाई, तापमान माना जाता है आइडियल तेरह डिग्री सेल्सियस, पिचासी से लेकर के नब्बे परसेंट क्या है रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। पचासी से पचानवे ही कर लेना है ना, पचासी से पचानवे ही कर लो, नाइन्टी नहीं, पचासी से पचानवे प्रतिशत इसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी कर लो, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना भाई। Urea gold has been introduced for the first time in the country, is more economical and better than the neem coated urea of following urea gold. देश में पहली बार नीम कोटेड यूरिया की तुलना में गोल्ड यूरिया को पेश किया गया, जो कि अधिक किफायती और बेहतर है। निम्न में से कौन सा यूरिया गोल्ड है? तो यूरिया गोल्ड कौन सा है? यूरिया गोल्ड है आपका सल्फर कोटेड यूरिया। कौन सा है? Sulphur coated urea. Sulphur coated urea अगर आप लोग ध्यान रखें तो इसके अंदर नाइट्रोजन प्रतिशतता सैंतीस परसेंट है, सल्फर परसेंटेज की बात करें तो सत्रह परसेंट है। इसके अंदर दोनों ही कंपाउंड पाए जाते हैं। भारत में पाए जाने वाली मृदाओं में सल्फर की भी कमी है, नाइट्रोजन लॉसेज ना हो इसलिए सल्फर की कोटिंग कर दी, साथ में सल्फर की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। नीम कोटेड यूरिया, नीम का लॉस होने लगा इसलिए इसको बैन कर दिया गया, ये आपको ध्यान रखना है। नैनो यूरिया जिनका नैनो पार्टिकल साइज क्या है, यानी कि लगभग पचास नैनोमीटर, वैसे तो सौ नैनोमीटर से कम होता है लेकिन एग्जैक्ट मेरे हिसाब से बत्तीस नैनोमीटर है, ठीक है। तो इफ्को ने नैनो यूरिया को क्या किया था, बनाया था इफ्को ने। नेक्स्ट देखो, सी टी सी विधि द्वारा, सी टी सी विधि द्वारा यानी कि सी टी सी बोले तो crush tear and curl, crush C T C का मतलब crush tear and curl method के द्वारा जो सीक्वेंस है प्रोसेसिंग का, चाय की प्रोसेसिंग का, I B P S A F O का यहाँ से क्वेश्चन जो है एएफओ के अंदर दो क्वेश्चन पूछे गए थे एसी यानी कि स्टेटमेंट से आपके रिलेटेड थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। प्रोसेसिंग से रिलेटेड कौन सा प्रोसेस सही है, यानी कि पहले withering, rolling, fermentation, drying, grading, या withering, fermentation, rolling, drying, grading. आ, फिर withering, rolling, fermentation, grading, drying, withering, drying, grading, rolling, fermentation या नन ऑफ these. तो राइट आंसर है सबसे पहले विदरिंग, फिर रोलिंग, फिर fermentation, drying, grading. Option number A जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा। For which purpose is the barometer instrument is used? Barometer उपकरण का उपयोग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? हवा की गति, हवा की दिशा, वायु दाब और विंड वेलोसिटी, वायु का वेग या ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए करते हैं। बताओ भाई, बताओ भाई किसके लिए यूज किया जाता है, किसके लिए यूज किया जाता है? तो ये तो हमें पता ही है भाई, बैरोमीटर किसके लिए करते हैं हम लोग? एयर प्रेशर के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? एयर प्रेशर के लिए इसको मेजर किया जाता है। विंड स्पीड के लिए कौन सा मीटर यूज करते हैं? एनीमोमीटर यूज करते हैं। कौन सा मीटर यूज करते हैं? एनीमोमीटर यूज करते हैं। विंड डायरेक्शन के लिए हम लोग कौन सा यूज करते हैं? विंड डायरेक्शन के लिए हम लोग क्या लगाते हैं भाई? विंड डायरेक्शन के लिए तो आ, लगभग कौन सा यूज करते हैं हम लोग? कंपास वगैरह तो डायरेक्शन के लिए यूज करते हैं ना हम लोग। और वाटर वेलोसिटी की बात करें तो वेंचुरी मीटर का यूज किया जाता है। किसके लिए? वेंचुरी मीटर के लिए, वेंचुरी मीटर का, है ना। और ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए, मॉइस्चर के लिए हाइग्रोमीटर या साइक्रोमीटर का यूज करते हैं। हाइग्रो या साइक्रोमीटर जो है उसका यूज करते हैं। ओके है बात। इसका राइट आंसर क्या है? सी नंबर ऑप्शन है। Next question, which of the following chemical use in mutation study? Mutation की स्टडी के लिए कौन सा केमिकल यूज किया जाता है? पूछा भी गया हुआ क्वेश्चन है। A number option right answer होगा। Ethylene methane sulphonate N ethyl N nitro urea, इसकी फुल फॉर्म होती है, है ना। इसका फुल फॉर्म क्या होती है? एथाइल मीथेन सल्फोनेट, सल्फोनेट, या इसे अपन क्या बोल देते हैं? एन एथाइल, या अपन बोल देते हैं N ethyl N nitro N nitro urea, ठीक है, ये बोल देते हैं। ये आपका राइट आंसर है इसका, A number option. Match the following, match करके बताना है कि इनमें ऑयल कंटेंट कितना होता है। यहां से क्वेश्चन आपका ऑयल कंटेंट का I think मुझे जहां तक याद आ रहा है दो हज़ार बाईस में ये पूछा गया था, तेईस के अंदर, बाईस बाईस तेईस वाले में क्या पूछा गया था कि सबसे ज्यादा ऑयल कंटेंट किस में देखने को मिलता है। तो ऑयल कंटेंट की लिस्ट आप लोगों को तैयार होनी चाहिए। देखो तारामीरा की बात करें आ, या मस्टर्ड या कैस्टर या कॉटन, इनमें कौन सा किस में होगा, कैसे होगा। देखो तारामीरा की अगर हम लोग बात करते हैं तो तारामीरा के अंदर आपका कितने परसेंट होगा? पैंतीस परसेंट होगा। कितने परसेंट होगा? पैंतीस परसेंट होगा। अगर हम लोग बात करें मस्टर्ड की तो इसमें तैंतीस परसेंट होगा। अगर बात की जाए कैस्टर की तो पचास से पचपन परसेंट होगा। अगर बात की जाए कॉटन की तो कॉटन में कितना होगा? सोलह परसेंट होगा। राइट आंसर क्या बनेगा? ए नंबर ऑप्शन तीन चार दो एक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लेडियोलस का प्रोपोगेशन, ग्लेडियोलस का प्रोपोगेशन पूछा गया है, प्रोपोगेशन है या नहीं, फैमिली पूछी गई है ना। रोजेसी, कंपोजिटी, सोलेनेसी, रेडिएसी, एरिकेसी बताया था अच्छे तरीके से। राइट आंसर क्या बनेगा? डी नंबर ऑप्शन, यानी कि इरेडिएसी फैमिली है। कौन सी है? इरेडिएसी फैमिली। रोजेसी किसकी होती है? रोज की होती है। किसकी होती है? रोज की होती है, पलम की होती है, एप्पल की होती है, रोजेसी फैमिली होती है। और अगर बात की जाए कंपोजिटी फैमिली, सनफ्लावर, साफ्लोर, सनफ्लावर हो गया, साफ्लोर हो गया, ये कंपोजिटी फैमिली हो गया। अगर बात की जाए सोलेनेसी, सोलेनेसी के अंदर ब्रिंजल चिल्ली हो गया, ब्रिंजल हो गया, चिल्ली हो गया, पोटैटो हो गया, टोमेटो हो गया, ये सारे सोलेनेसी फैमिली में। एरिकेसी की अगर हम लोग बात करें तो एरिकेसी किसकी है? कोकोनट की है, डेट पाम की है, ऑयल पाम की है, ठीक है, तो ये ध्यान रख लेना भाई। Next question, match the following, family से मैच करके बताना है भाई कौन सी फैमिली किसकी है। देखो भाई मेज की फैमिली, मेज तो मक्का तो ग्रेमिनी में आएगा भाई, ऑब्वियसली चार नंबर है, चार नंबर वाला एक तो ये है, एक ये है, बाकी तो हो ही नहीं सकते। अब देखो सोयाबीन की फैमिली कौन सी है? लेग्यूम है सोयाबीन, तो ये लो जी तीन नंबर, तो ये वाला आपका चार तीन होगा, ये वाला भी कैंसिल हो गया, ये वाला होना ही था। राइट आंसर ए नंबर। इस तरीके से भी कर सकते हो इस टाइप के क्वेश्चन को। Next question, which of the following seed has the highest genetic purity? सबसे ज्यादा जेनेटिक प्योरिटी जो है वो आपको किसके देखने को मिलती है? न्यूक्लियर सीड की देखने को मिलती है। किसकी देखने को मिलती है? न्यूक्लियर सीड की देखने को मिलती है। इसकी वैसे निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा होती है, इसकी हंड्रेड परसेंट होती है। रजिस्टर्ड सीड की अगर हम लोग बात करें आ, तो इनकी लगभग सर्टिफाइड की तो अट्ठानवे परसेंट होती है, इसकी भी निन्यानवे परसेंट के लगभग लगभग होती है वैसे तो, ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। फाउंडेशन सीड पे कलर टैग कौन सा होता है? व्हाइट कलर टैग होता है। रजिस्टर्ड के ऊपर कौन सा कलर टैग होता है? पर्पल होता है। कौन सा होता है? पर्पल होता है। सर्टिफाइड पर कैसा होता है? ब्लू टैग होता है। न्यूक्लियस सीड पे तो कोई टैग होता ही नहीं है भाई। न्यूक्लियस सीड पे कोई टैग होता है क्या? न्यूक्लियस सीड पे नहीं होता। और ट्रूथफुल लेबल्स पे कौन सा होता है? ओपेल ग्रीन। तो ये आप लोग ध्यान रख लेना। इसमें फिजिकल प्योरिटी अट्ठानवे अट्ठानवे परसेंट होती है भाई, इसमें न्यूक्लियस सीड में हंड्रेड परसेंट ही फिजिकल प्योरिटी होती है। राइट आंसर इसका बनेगा D number option, right answer बनेगा D number option.
Next question, the main disease of sugar cane red rot is caused by. Red rot का रीजन क्या है भाई शुगर केन में? Colletotrichum sorghi, Phytophthora infestans, Colletotrichum falcatum, Albugo candida, Bipolaris sacchari. कौन सा है भाई कॉजल एजेंट, कौन सा रिस्पॉन्सिबल है? देखो भाई राइट आंसर की अगर हम लोग बात करेंगे तो वो है कोलेट्रोट्राइकम फाल्केटम, बताने की ही आवश्यकता नहीं है। एल्बुगो कैंडिडा के कारण आपका व्हाइट रस्ट होता है। ये व्हाइट रस्ट किसके अंदर होता है? सरसों के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इसकी दो कंडीशन होती है, एक तो आपकी जिसके अंदर यानी कि स्टेजेस क्या है, सीवियर कंडीशन के अंदर यानी कि स्टैग हेड कंडीशन भी आती है, स्टेग हेड कंडीशन, तो ये भी इसका सिम्टम है, इसी के साथ याद रख लेना। कोलेट्रोट्राइकम फाल्केटम के कारण गन्ने के अंदर रेड रोट की समस्या देखने को मिलती है। और बायोपोलारिस सेकेराई की बात करें तो गन्ने के अंदर लीफ स्पॉट की समस्या है। कौन सी समस्या है? लीफ स्पॉट की समस्या है। फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस की अगर हम लोग बात करें तो पोटैटो लेट ब्लाइट है, पोटैटो लेट ब्लाइट। और कोलेट्रोट्राइकम सोरगाई, तो ये तो कोलेट्रोट्राइकम की वजह से तो आपका कौन सा हो रहा था, शुगर केन के अंदर हो रहा है ना, लेकिन ये क्या है यहाँ पर सोरगाई है, सोरगम के अंदर होगा ना, लेकिन इसके कारण वैसे सोरगम में कोई डिजीज देखने को नहीं मिलती, सोरगाई वैसे सोरगम में होता है। Which of the following weed is used to improve alkaline soil? Alkaline soil को इंप्रूव करने के लिए कौन सी वीड स्पीसीज जो है जिसका यूज किया जाता है भाई? ये आपका यूज करते हैं हम लोग मैक्सिकन पॉपी का। किसका? Mexican poppy, C number option. Seed rate जो है वो हाइब्रिड राइस की कितनी होती है? सीड रेट हाइब्रिड राइस की अगर बात करें तो वो पंद्रह से बीस के जी होती है। कितनी? पंद्रह से बीस के जी होती है, ठीक है। और तो क्या ध्यान रखोगे, I R आठ है, जया है, इनकी सीड रेट कितनी रखते हैं? I R आठ, जया, इनकी सीड रेट रखी जाती है चालीस से पैंतालीस के जी, ठीक है जी। Next question, black colour of black soil is due to the presence of which following? किसके कारण जो है वो इसका ब्लैक कलर देखने को मिलता है भाई? ब्लैक कलर किसके कारण होता है? टिक्नीफेरस मैग्नेटाइट के कारण होता है ब्लैक कलर, है ना। और ब्लैक महाराष्ट्र के अंदर इस टाइप की मृदाएं जो है वो सर्वाधिक पाई जाती हैं। Which of the following is a critical stage of irrigation? Which of the following is a critical stage of irrigation in wheat crop? Wheat crop के अंदर क्रिटिकल स्टेज कौन सी मानी जाती है? सी आर आई मानी जाती है। कितने दिन बाद आती है? बीस से पच्चीस दिन बाद। फ्लावरिंग स्टेज कितने दिन बाद आती है? नब्बे से पचानवे दिन बाद।
अगर हम लोग बात करें मिल्किंग की तो वो आती है सौ से एक सौ पाँच दिन बाद। डब स्टेज की बात करें तो वो आती है आपकी लगभग एक सौ दस से लेकर के एक सौ पंद्रह दिन के बाद जो है वो देखने को मिलती है। और टिलरिंग की बात करें तो ये चालीस से पैंतालीस, ये पहली स्टेज आती है। ये लगभग लगभग आपकी दूसरी स्टेज आती है टिलरिंग, टिलर्स निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। और उसके बाद में आपकी तीसरी स्टेज मिक्स मिक्स है, चौथी, पांचवी और छठी स्टेज है ना, ये ध्यान रख लेना। Which of the following irrigation method, इसके अंदर पूछा क्या था, राइट आंसर क्या है, A number option. Next question, which of the following irrigation method has higher water use efficiency. कौन से मेथड की वाटर यूज एफिशिएंसी जो है वो सर्वाधिक होती है भाई? तो सर्वाधिक तो ड्रिप की होती है, लगभग नब्बे परसेंट के लगभग यूज एफिशिएंसी, बानवे टू पचानवे परसेंट के लगभग होती है, है ना, सबसे ज़्यादा। और सबसे कम किसकी होती है? फ्लड मेथड की होती है, लगभग तीस परसेंट के लगभग ही होती है। कितनी होती है? तीन परसेंट के लगभग ही होती है। गिनिंग परसेंटेज को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला I B P S A F O का क्वेश्चन है दो हज़ार तेईस का। देखो राइट आंसर की अगर हम लोग बात करेंगे तो राइट आंसर होता है weight of cotton upon weight of यानी कि सीड कॉटन इंटू हंड्रेड जो है आ, ये फॉर्मूला होता है इसका। ए नंबर ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर बनेगा। फुल फॉर्म ऑफ आत्मा, आत्मा की फुल फॉर्म क्या है? Agriculture टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी है ना, एजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी। आत्मा कब आई थी भाई? दो हज़ार पाँच छह के अंदर। आत्मा कब आई थी? दो हज़ार पाँच छह के अंदर। और इसका हेड कौन होता है? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है ना, जो एस डी एम डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है, एस डी एम या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हम लोग जिसे बोलते हैं, वो इसका हेड होता है। और किस स्तर पर काम करती है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो ये आत्मा जो होती है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर क्या करती है, काम करती है। नेक्स्ट आता है which of the following is a major disease of pomegranate. Pomegranate की मेजर डिजीज जो है वो आपकी कौन सी है भाई? Powdery mildew, leaf spot, anthracnose, bacterial blight या डाईबैक, कौन सी डिजीज है भाई? राइट आंसर कौन सा होगा? बैक्टीरियल ब्लाइट इसका मेजर है। और anthracnose, powdery mildew, leaf spot, देखो पाउडरी मिल्ड्यू जो है वो आपका किसके कारण होता है? बेसिकली इरिशिफी के कारण होता है। किसके कारण होता है? इरिशिफी के कारण होता है। लीफ स्पॉट की अगर हम लोग बात करें तो किसके कारण होता है? स्यूडो सर्कोस्पोरा पुन्निकी के कारण होता है, स्यूडो सर्कोस्पोरा पुन्निकी के कारण। एंथ्राक्नोज की हम लोग बात करें तो ये कोलेट्रोट्राइकम के कारण, कोलेट्रोट्राइकम, ये ध्यान रख लेना भाई। डाईबैक ऊपर कॉपर की कमी के कारण भी पौधा ऊपर से क्या होता है, सूखना स्टार्ट हो जाता है। राइट आंसर इसका तो डी नंबर है।
एस्ट्रस पीरियड बफेलो का पूछा है भाई, एस्ट्रस पीरियड बफेलो का जो है वो कितने दिन का होता है? एस्ट्रस पीरियड जो है यानी कि भैंस का एस्ट्रल काल जो है वो कितना होता है? एस्ट्रस पीरियड बारह से लेकर के छत्तीस घंटे होता है। कितना होता है? बारह से लेकर के छत्तीस घंटे होता है। काऊ का कितना होता है? अठारह घंटे होता है। और वैसे तो चौबीस घंटे भैंस का एग्जैक्ट बात करें तो चौबीस आवर्स होता है एग्जैक्टली अगर अपन बात करेंगे तो। गोट का कितना होता है? बकरी का, गोट का दो से तीन दिन होता है, दो से तीन दिन होता है। शीप का कितना होता है? बक भेड़ का, भेड़ का एक से तीन दिन होता है। कितना? एक से तीन दिन होता है। सुअर का, पिगरी की बात करें तो एक से पाँच दिन होता है। Causal agent fire blight of apple, fire blight of apple का कॉजल ऑर्गेनिज्म जो है वो आपका क्या है? फायरविनिया एमाइलोवोरा के कारण होती है। सी नंबर जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा भाई। Fire blight of pear bacteria के कारण होने वाली पहली बीमारी, बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है फायर ब्लाइट ऑफ पियर, यानी कि नाशपाती का अंगमारी रोग जिसे हम लोग बोलते हैं। टीजे बरिल नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इस बीमारी को खोजा था। गॉट मीट जो है उसे क्या कहा जाता है? गॉट का मीट जो होता है उसे चेवन कहते हैं। मटन किसे कहते हैं भाई? मटन शीप, भेड़ के मीट को कहते हैं। इसके अलावा अगर अपन कारा बीफ की बात करें तो ये किसको बोलते हैं? कैटल को बोलते हैं। चिकन की बात करें तो ये पोल्ट्री का जो मीट होता है उसको बोलते हैं। पोर्क किसको बोलते हैं? पिग को बोलते हैं। Right answer B number option. Granulation एक मेजर प्रॉब्लम है कौन से फ्रूट की? ग्रेनुलेशन तो सिट्रस के अंदर मेनली देखने को मिलता है। What is the world largest egg producing chicken breed? सबसे ज्यादा अंडे उत्पादन करने वाली चिकन ब्रीड कौन सी है? तो व्हाइट लेग हॉर्न है। कौन सी ब्रीड है? व्हाइट लेग हॉर्न सबसे ज्यादा चिकन जो है वो प्रोड्यूस करती है। असील, असील तो यानी कि स्पॉट एरिया के अंदर उड़ने के लिए फेमस है आपकी जो है कौन सी? असील लड़ने के लिए भी मानी जाती है। रोड आइसलैंड की बात करें तो Rhode Island dual purpose breed है। कैसी है? ड्यूल पर्पज ब्रीड है। ब्रह्मा की अगर बात करें तो ये अमेरिकन यानी कि जो कैटेगरी होती है अमेरिकन टाइप ब्रीड है, अमेरिकन टाइप। ऑस्ट्रालोप की अगर बात करें तो ऑस्ट्रालोप का ओरिजिन है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। ये कुछ ध्यान रख लेना, राइट आंसर सी नंबर है। Which variety of okra is aphid resistant? Aphid resistant variety कौन सी है ओकरा की? अन्ना मलाई है। और जो एफिड जो होता है एफिड के प्रति रेजिस्टेंट। येलो वेन मोज़ेक बीमारी इसके अंदर बहुत खतरनाक तरीके से देखने को मिलती है एक ओकरा के अंदर, ये भी ध्यान रख लेना। पीला शिरा मोज़ेक वायरस। मूंगा सिल्क जो है वो जनरली किसके ऊपर पाला जाता है? मूंगा को हम लोग किसके ऊपर पालते हैं भाई? सोम और सालू के ऊपर पालते हैं। आसन और अर्जुन के ऊपर ट्रॉपिकल तसर, ट्रॉपिकल तसर।
मलबेरी की पत्तियों के ऊपर किसको पाला जाता है? मलबेरी सिल्क को, मलबेरी सिल्क को। कैस्टर की पत्तियों के ऊपर किसको पाला जाता है? ईरी सिल्क जो होता है उसको। ऑक प्लांट जो होता है उसके ऊपर किसको रेयर करते हैं? ऑक तसर को। किसको करते हैं? ऑक तसर को। इसका राइट आंसर क्या बनेगा? A number option. Match the following, match करके बताना है भाई कौन सा वायरस का ट्रांसमीटर है, है ना, कौन सा राइट आंसर है इसका। देखो भाई कॉलीफ्लावर यानी कि ट्रांसमीटर तो नहीं पूछा, इंसेक्ट पेस्ट पूछे हैं। कॉलीफ्लावर के अंदर कौन सी समस्या लगती है? Diamond back moth, Plutella xylostella. Chilli के अंदर कौन सी समस्या है? थ्रिप्स, थ्रिप्स टेबेटाई टेबेसाई और थाइसेनोप्टेरा ऑर्डर है इसका। ओकरा भिंडी के अंदर, भिंडी के अंदर अगर हम लोग बात करेंगे तो shoot and fruit borer Iris vittella. Potato के अंदर बात करें तो कटवर्म एग्रोटिस इप्सिलॉन। दो एक चार तीन, right answer A number option. Next और last question, which fuel is commonly used in diesel powered tractor? कौन सा फ्यूल जो है वो आपका डीजल पावर्ड ट्रैक्टर में बेसिकली यूज किया जाता है? तो ये डियर स्टूडेंट आपका कौन सा करते हैं? डीजल का यूज करते हैं। किसका? डीजल का यूज करते हैं। ठीक है जी, ये था डियर स्टूडेंट्स आपका यानी कि demo test paper number first super war F O test series का यानी कि वीडियो सॉल्यूशन। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा, ऐसी आशा करता हूं। और इसी तरीके से हम लोग कंप्लीट टेस्ट का वीडियो सॉल्यूशन करेंगे। और आपको लगा होगा कि साठ के साथ हमने जो है वो ज़्यादा नहीं तो दो सौ प्लस क्वेश्चन तो एक टेस्ट से हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। तो ऐसे ही हम लोग टेस्ट करते रहेंगे सॉल्व, और ज़बरदस्त बेनिफिट आपको मिलेगा dear students. Okay dear student, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो सॉल्यूशन के साथ। Thank you.